नमस्कार में दीक्षा सेंग बोल्सकाई में आपका स्वागत है साल 2022 का आखरी सूरी ग्रहन 25 अक्टूबर को पढ़ रहा है बता दें शास्त्रों के नुसार सूरी ग्रहन के दोरान कुछ कामों का करना वर्चित माना जाता है उसी प्रकार सूरी ग्रहन खत्म होने पर भी कुछ चीजों का खास ख्याल रखनी की जरूरत होती है जोती शास्त में सूरी ग्रहन को शुब माना जाता है ऐसे में सूरी ग्रहन के खत्म होने के बाद कुछ काम जरूर करने चाहिए इससे ग्रहन की नकारात्म कूर्जा का प्रभाव खत्म होता है तो चलिए आपको बताते हैं सूरी ग्रहन के तुरंद बात कौन से काम करने चाहिए ग्रहन समाप्थ होने के बाद असनान करें और किसी जरूरत मन्त को अन्न वस्त्री अधन का दान करें ग्रहन के पहने काई कपड़ों को भी दान कर दें। ग्रहन काल में मंतर जाफव चिनतन के कारिका विधानें इसलिए ग्रहन का मोक्षकाल समाप्त होते ही भगवान के दर्शन करना विशेश शुफल देता है। सूर ग्रहन के बाद मंदर की सफाई करें और भगवान की मूर्तियों वो पवित्र गंगा जल से स्नान करवाएं सूर ग्रहन के बाद तुलसी और शमी पर गंगा जल छड़क कर उन्हें शुद्ध करना चाहिए ग्रहन के बाद पूरे घर में गंगा जल चड़के, सूर ग्रहन समय में अगर कोई व्यक्ती तीर्थ यात्राओं पर है तो उसे ग्रहन समाप्त होने के बाद करीब की तीर्थ स्थलों पर जाकर इसनान अवश्य करना चाहिए सूर ग्रहन की अंतकी अवधी में श्राद और दान कार करना कल्यानकारी होता है साथी कुंडली के नुसार ग्रहन के प्रभाव को दूर करने के उपाय वश्य करने सूर ग्रहन खत्म होने के तुरन बाद ही घर में जाड़ू लगाने के साथ पोच्छा लगा दी सिन्नकारात्म कूर्जा खत्म हो जाएगी तो आप भी ग्रहन खत्म होने के बाद इन कार्यों को जरूर करें इस वीडियो में फिलाल इतना ही वीडियो को लाइक शेयर करें साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा